इस वीडियो में बताऊंगा कि हम सब अपना राइजिंग साइन अपना सन साइन और मून साइन कैलकुलेट कैसे गरते हैं देखते कैसे हैं और वेदे का आस्ट्रोलेजी जो हमारी जोतिश हो गई उसमें यह रीप्रेजेंट या इनका मतलब क्या होता है तो first and foremost मैं आपसे बात करूँगा कि लगन क्या होता है that is what is your rising sign in जोतिश लगना rising sign ascendant तीनों का मतलब एक ही है लगना का मतलब as the name suggests something which gets attached to you something जो आपको लग जाए जैसे मुझे यह बात लग गई लगना जोतिश के अंदर 12 तरीकों के होते हैं जैसे 12 राशियां होती है 12 zodiac sign उसी तरीके से 12 किसम के लगन होते हैं तो हम सारे individuals हम सारे natives किसी ना किसी लगन के होते हैं अब लगन मैंने जैसे का 12 ही होते हैं तेरा नहीं होते तो मैं आपको एक तो calculate करना सिखाऊंगा कि लगन calculate कैसे करते हैं बट उससे पहले थोड़ा idea ले ले लेते हैं कि लगन theoretical sense में मतलब क्या होता है So when a native, a child is born from his mother's womb उस समय whatever rising sign was rising from the east वो आपका लगन बन जाता है rising sign बन जाता है तो एक rising sign represent करता है आपकी intelligence को, आपकी physical body को हर type का जो native है जो ये 12 rising signs में 12 लगन के होते हैं उनका एक specific life path होता है जिसपे उनको चलना बढ़ता है एक certain उनको challenges होते हैं और certain उनके strong traits होते हैं जिनके साथ वो born होते हैं certain desires होते हैं और certain उनके non desires भी होते हैं जो उस लगन के इंसान के शायद नहीं हो तो अब मैं आगे आपको explain करूँगा कि लगन अपना find out कैसे करते हैं तो as you can see ये एक North Indian birth chart है तो इस North Indian birth chart के अंदर ये जो ये घर है न इसको first house कहते हैं ये fixed होता है हम सभी के लिए जो इस first house में numbers लिखे हुए हैं उनको राशियां कहते हैं first house second house में तो जैसे 12 ही घर होते हैं तो उसी तरीके से जैसे मैंने बताया 12 ही राशियां that is zodiac signs होते हैं तो जैसे हम example लेते हैं कि जैसे इस chart में अगर आप देखेंगे ये first house है इसके अंदर राशी लिखी हुई है number 6 तो मैंने side पे chart provide करा हुए है अब इस chart पे हम देखेंगे कि ये जो राशी है उसके side पे ये numbers allotted है मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई है आप उसको refer कर सकते हैं मैंने description box में add कर दूँगा अगर आपको ये जानना है कि राशियां planets को और numbers कैसे allot होया राशी इसको so moving ahead अब हमने देखा कि इस first house में number 6 लिखा हुआ है तो अब हमने chart refer करा number 6 का मतलब वर्गो लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये है कि ये chart एक वर्गो rising sign का chart हो गया या वर्गो लगन chart बन गया एक और example ले ले लेते हैं अब ये first house है इस first house में क्या digit लिखा हुआ है क्या आशी सेम बात हो गई अब यहां पर number 10 लिखा हुआ है number 10 हम list को check करते हैं तो number 10 का मतलब हो गया Capricorn तो ये जो rising sign की chart हो गया ये लगन हो गया Capricorn chart ठीक है अब आगे बढ़ते हैं so sun in jyotish represents our ego it is our soul it is also our father to according to great vedic astrologer Mr. Sanjay Rat we all are born here to be punished by the sun soul takes physical form in this biomechanical suit called body so that we can go through the vicissitudes of life जितनी भी life के उतार चड़ाव हो गए ups and downs हमारे losses, gains, hunger, fulfillment ये सब हम born होए हैं ताकि ये सारी चीज़े हम life की experience कर सके हैं और sun को अपना pending karma release कर सके हैं so sun sign important इसलिए हो जाता है क्योंकि आप लोगोंने बहुत बार सुना होगा कि मेरा sun sign ये है मेरा sun sign libra है sun sign का मतलब है कि हमारा जो soul है वो कौन सी राशी में है क्योंकि जिस भी राशी में हमारा sun आ जाता है, soul आ जाता है उस राशी के characteristics हमारा soul desire करता है उसको release करने का वैसे behave करने के लिए अब मैं आगे आपको ये बताऊंगा कि अपना sun sign calculate कैसे करते हैं तो sun sign is quite simple, मैं आपको ये list provide कर रहा हूँ, चाहां पर ये numbers allotted है 1 से लेके 12 तक और side पे राशी लिखी हूँ है तो मैं आपको आने वाले part के वीडियो में examples दिखाऊंगा कि आप अपना sun sign कैसे calculate करते हैं और मैं आपको एक और disclaimer देना चाहता हूँ कि जो आप सभी mostly अपना वेदिक आप अपना sun sign आप सोचते हैं जो वैसा वेदिक astrology के साब से different होता है तो अक्सर बहुत सारे जन बहुत सारे लोग अपने जो उनको आदत है कि अपने horoscope reading predictions करते हैं वो अपने western जो उनका sun sign है उसके according कर रहे होते हैं जो unfortunately most of the time गलत होता है तो मेरी जैसे बहुत लोगों के साथ अब consultations चलती है सब होता है तो उनको बड़ी हरानी होती है कि जी मैं तो मुझे पता ही नहीं था कि अच्छा मेरा rising sign ये हो गया और मेरा sun sign ये है मैं को तो लगा कि मैं इस month में बहुन हूँ तो मेरा sun sign तो वर्गो होगा लिबरा होगा उपर भाई कोई factory थोड़ी ना लगी हुई है कि यहां से लेके इस महीने तक सारे के सारे एक ही category के निकलेंगे खेर आगे भड़ते हैं इस part में मैं आपको explain करूँगा कि अपना sun sign find out कैसे करते हैं इसको find out करने का application भी बहुत easy होता है ये मैंने आपको list provide करी हुई है जहां एक से 12 तक राशी है उसके side पे ये राशियों के नाम है अब certain examples लेंगे चार्ट के और उसमें हम देखेंगे कि sun sign इस चार्ट का क्या बन गया तो चलिए charts देखते हैं थोड़े अब देखें अभी आप ये मत देखेंगे कि ये कौन से house में बैठा है आप ये देखें कि sun कौन सी राशी में बैठा हुए तो इस example में हम देख रहे हैं कि जो sun है वो number 9 में बैठा हुए तो sun in number 9 अब हम chart refer करते हैं number 9 का मतलब हो गया Sagittarius अब इसका क्या मतलब हो गया? अब इसका मतलब यह हो गया कि जैसे Sagittarius है for example It is ruled by Jupiter, a wisdom oriented expanding planet Guru, Jupiter तो अब Sagittarius के automatically जो traits हो गये, वो हो गये to be a teacher, counselor, guru, providing wisdom तो अगर किसी का sun Sagittarius में आ गया, तो वो देखेगा कि उसका soul हमेशे desire करेगा यह qualities अब advanced lesson में इसका मतलब हो गया कि जिस भी घर में यह राशी sun के साथ बैठी हुई है उस घर में desire करेगा, उसके लिए आप refer करिए मेरी पुरानी विडियोस houses in astrology की उसी तरीके से एक और example ले लेते हैं अब इस chart के अंदर हम देखते हैं sun कौन सी राशी में लिखा है sun लिखा हुआ है number 8 राशी में अब number 8 राशी का मतलब chart के इसाब से हमने देखा Scorpio हो गया अब Scorpio का मतलब क्या हो गया Scorpio is ruled by Mars तो Mars खुदी बड़ा एक red energetic angry planet होता है वैसे तो तो Scorpio Mars की बड़ी darker side होती है क्योंकि Scorpio is like stagnant water तो अब किसी का अगर sun, that is its soul Scorpio में हो गया तो Scorpio की राशी के लोग बड़े ही intuitive हो सकते हैं mysterious हो सकते हैं secretive हो सकते हैं to be very intuitive, to be highly secretive, very mysterious तो ऐसे हमने अपना sun sign भी निकालने के मैंने आपको कुछ examples दे दी है अब हम आगे भढ़ते हैं अब मैं बात करूँगा moon की तो moon वेदे के astrology में represent करता है हमारे mind को हमारे emotions को moon is actually the way we think moon also represents nourishment it is a mother sun father हो गया तो moon हमारी mother हो गई अब जैसे मैंने आपको बताया है कि lagon that is your rising sign आपका path हो गया life का आपकी कहीना कहीं intelligence आपकी physical body हो गई तो उसी तरीके से sun आपका soul हो गया तो soul अपना maximum pending karma release करता है जिस भी राशी में हो जिस भी घर में हो उसी तरीके से जो moon हमारा mind है जिस भी राशी में हमारा mind चले जाता है moon हमारा दिमाग, हमारा thought process उस राशी से related उस zodiac sign से related बहुत ज़ादा सोचता है हम देखते हैं कि हमारा soul जो मर्जी सोच रहा हूँ हमारा लगन जैसा मर्जी हमें path पे लेके जा रहा हूँ हमारा mind उस चीजों के बारे में constantly सोचेगा तो इसको calculate करने का भी तरीका बहुत easy होता है मैं आपको present करता हूँ तो how to calculate your moon sign तो जैसे हम अपना sun sign calculate करते हैं हम same application use करते हैं हमारे moon sign को ढूलने के लिए अब moon sign calculate करने के लिए ये हम chart refer करेंगे और देखेंगे कि आपका जो moon है जिसको हम जोतिश में चंद्रमा कहते हैं वो कौन से number में लिखा हुआ है मतलब कौन सी राशिय में बैठा हुआ है तो चलिए कुछ charts refer करते हैं अब इस chart के अंदर देखते हैं इस chart में जो moon है आप देखेंगे ये number 12 में लिखा हुआ है अब number 12 को हम chart से refer करते हैं तो 12 का मतलब हो गया Pisces Pisces Jupiter की बड़ी ही imaginative side हो जाती है बहुत ही creative side हो जाती है तो अगर किसी का moon Pisces में हो गया तो वो इंसान बहुत जादा creative हो सकता है highly imaginative हो सकता है उसी तरीके से एक और example ले लेते हैं अब इस chart में हम देखते हैं तो moon हमारा लिखा हुआ है एक number में अब एक number is represented by if we look at the chart Aries अब Aries Mars की ना बड़ी action oriented side होती है बड़े on the go लोग होते हैं Aries मेश लोग तो अगर किसी का mind moon Aries राशी में है तो उसको हमेशा होगा कि मैं ये काम करूँ और खतम कर दूँ moon अब किसी का Aries में होगया तो थोड़ा aggressive भी हो सकता है on the go टाइप लोग हो सकते हैं highly action oriented तो ये certain examples होगा है कि मेरा moon या किसी का moon अब इन राशियों में है तो हम calculate कैसे करेंगे और कैसे behave करेगा अब बात होगी how to calculate all three तो मैं आपसे एक से दो charts अब share करता हूँ जा हम तीनों का application देखते हैं और देखते हैं कि actually किसी भी native के chart पे ये तीनों behave कैसे कर रहे हैं तो let's start with one example अब इस chart में हम देख रहे हैं कि इस first house में नमबर तीन लिखा हुआ है ठीक है तो नमबर तीन लिखा हुआ है और ये first house है तो ये rising sign या लगन कौन से लगन की गुनली हो गई है हमने chart देखा नमबर थ्री का मतलब है ये हो गई Gemini तो ये एक तो Gemini rising sign Gemini लगन की गुनली हो गई अब हम देख रहे हैं कि यहाँ पर second house में जहाँ number 4 लिखा हुआ है महाँ पर moon बैठा हुआ है तो हमने chart refer करा हमने देखा moon यहाँ बैठा हुआ है cancer के अंदर तो हम ये बोल सकते हैं कि जितनी भी nourishment है इस इंसान की वो इसको second house में और family मिलेगी और moon इसका sense cancer में है तो इसका जो mind है it can be all about providing nourishment अब हम वैसी देख रहे हैं कि जो इसका sun है इस chart में ये sun बैठा हुआ है 7th house में number 9 में अब number 9 हमने chart से refer करा number 9 का मतलब हो गया Sagittarius तो like I told you Sagittarius wisdom oriented Jupiter की राशी है तो यहाँ पर अब जो native का soul हो गया it can be all about giving, counselling, teaching providing wisdom out there in front of people to their spouse also in business partnership also क्योंकि लिखा 7th house में ये थोड़ा advanced topic हो गया कि 7th house है आप मेरी पिछली वीडियो रफर करें houses and astrology की वो और sense बनाने लग जाती है कि जो भी moon और sun जिस भी राशी में है वैसा तो behave करेगा बट जिस house में वैट है महाँ और जादा वैसे behave करेगा ये और advance हो जाती है astrology जैसे जैसे हैं और अब इसके अंदर deeper dissect करते जाते हैं एक और example ले ले लेते हैं second example अब अब इस chart को देखे इस chart के अंदर first house में two number लिखा हुआ है two मतलब Taurus की राशी हो गई तो हम ये कह सकते हैं कि ये एक Taurus rising लगन की कुनडली हो गई अब हम देखते हैं कि जो इनका sun है जो इनका sun है वो लिखा हुआ है ninth house में ज़ह number 10 लिखा हुआ है तो हम ये बोल सकते हैं कि number 10 मतलब केप्री कॉन तो sun sign इनका केप्री कॉन की राशी में हो गया और केप्री कॉन साटन की राशी का वो है रूलर्शिप है साटन की तो साटन बहुत mature, cold, practical planet है तो अब जो sun है यहाँ पर बहुत जादा जो soul है practical हो सकता है अब जैसे चार्ट में, second house में three number की राशी में लिखा हुआ है अब three number का मतलब Gemini है हो गया अगर हमने चार्ट को refer करा Gemini हमारी master of communication planet Mercury की राशी है तो जो mind है, it can be all about communication अगर मैं इसको crux में conclude करना चाहूँ तो मैं यह कह सकता हूँ कि this is a Taurus लगना chart with moon sign in Gemini तो मैं expand करता हूँ यह भी बोल सकता हूँ कि Taurus लगन native को बहुत जादा financially security के बारे में बहुत जादा concerned और बहुत जादा money oriented बनाता है बट साथ में जो moon है mind, it is always focusing towards communication and towards fulfilling communication within the family और since जो sun है, वो हमारा ninth house में आ गया, number 10 की तो soul can all be about being very practical out there so you can see, you can be very money oriented, financial security oriented person also with a lot of emotions and thought process, trying to be very communicative yet being very practical as a soul तो इस video को बनाने का मेरा जो मकसद था या agenda, intention था वो ये था कि actually, जो हम जितने भी लोग है majority people out there एक तो वो लोग अपनी जो horoscope readings करते हैं वो अपने western astrology के हिसाब से करते हैं यैसे मैंने शुरवात में बोला कि ये कोई manufacturing factory थोड़ी ना लगी हुई है universe में कि एक तारीक से दूसरी तारीक तक जितने भी लोग बनेंगे वो liberans ही बनेंगे या फिर इस तारीक से इस तारीक तक सारे लोग scorpion ही बनेंगे दो लोग same date पर पैदा होके भी बहुत different हो सकते हैं तो what I want to share with all of you is that we all are unique individuals unique souls and to some basic grass level we are a blend of three things our sun sign, moon sign and our ascendant ऐसे तो ये बहुत gist level पर है हम अगर further dissect करें जैसे मैंने आपको बोला कि अपने house देखें हैं कि किस house में बैठें हुए वह आपको और clarity मिलती है फिर आपको आपकी दशास पता हो आपको पता हो कि planets आपके किस नक्षक्तर में बैठें हैं वो और clarity देती है but grass level, root level foundation यह gist है इससे हमें पता लगता है कि हम लोग सारे unique individuals हैं और हमारा sun sign, moon sign और लगन कुनली देखी कैसे जाती है in fact जितने भी predictions और बड़े-बड़े astrologers हैं जो horoscope predictions दे रहे होते हैं वो आपके moon sign और rising sign के basis पे दे रहे होते हैं उन western astrological science के उपर नहीं जो fixed ही रहते हैं और जो आपको लगता है कि actually आप अपनी predictions ठीक पर रहे हैं तो trying to conclude this video we all are we each one of us we all are consciousness living in this biomechanical suit experiencing this dimension and game called life so I just wanted to tell you कि जिस level पे, basic level पे अपना sun, moon और लगन that is your rising sign calculate कैसे करते हैं तो अगर आपको इस video से clarity मिली हो तो like this video and please subscribe to our channel to stay updated to more such astrological videos just simple facts related और to the point videos मैं बनाते रहूंगा